हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे बहुत ही सॉफ्ट, रसीले और मुंह में घुल जाने वाले गुलाब जामुन, वो भी बिना मावा के। कुछ टिप्स के साथ इन्हें बनाएंगे, तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखिएगा, जिससे कि रेसिपी अच्छे से समझ आए। तो गुलाब जामुन बनाने के लिए सबसे पहले गैस पर रखेंगे एक कढ़ाई और इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच घी। घी को अच्छे से पिघलने देंगे। अब हम इसमें डालेंगे 1 कप दूध। यहाँ पर मैंने उबला हुआ नॉर्मल रूम टेम्परेचर का दूध लिया है। और दूध जब हल्का गर्म हो जाए, इसमें हम डाल देंगे Milk powder. इससे गुलाब जामुन मावे के गुलाब जामुन जैसे क्रीमी बनेंगे। तो 2 टेबलस्पून Milk powder इसमें डालेंगे और साथ ही डाल देंगे 2 पिंच हरी इलायची का पाउडर। इससे हमारे गुलाब जामुन में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। दूध में अब उबाल आने लगा है। अब हम स्पैचुला से इसे हिलाएंगे और Milk powder को दूध में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। की फ्लेम को लो पर रखेंगे और इसमें डाल देंगे सूजी। गुलाब जामुन बनाने के लिए हमें बारीक वाली सूजी ही लेना है फ्रेंड्स। इससे गुलाब जामुन में अच्छे से बाइंडिंग आएगी और ये तलते वक्त फटेंगे भी नहीं। आधा कप बारीक वाली सूजी को थोड़ा-थोड़ा करके 2 से 3 बार में डालेंगे और बीच-बीच में हिलाते हुए दूध में अच्छे से मिक्स करते जाएंगे ताकि इनमें कोई भी गांठें ना पड़े। 2 मिनट तक पकाने के बाद सूजी बहुत ही अच्छे से फूल गई है और ये कढ़ाई को छोड़ रही है, तो गैस को अब हम बंद कर देंगे और इसे एक थाली में निकाल लेंगे। अब गुलाब जामुन की चाशनी बनाने के लिए गैस पर हम रखेंगे एक पतीली और इसमें डालेंगे 1 कप चीनी और साथ ही डाल देंगे 1 कप पानी। अच्छे फ्लेवर के लिए इसमें 2 पिंच हरी इलायची का पाउडर डालेंगे और साथ ही केसर के कुछ धागे भी डाल देंगे, जिससे फ्लेवर के साथ-साथ चाशनी का बहुत ही अच्छा केसरिया कलर आ जाएगा। कड़छी से हिलाते हुए चीनी को पानी में घोलेंगे और इस वक्त गैस की फ्लेम को लो पर ही रखेंगे ताकि पानी जल्दी से इवापोरेट ना हो और चीनी पानी में अच्छे से घुल पाए। फ्रेंड्स, चीनी और पानी की हमने जो क्वांटिटी ली है उससे चाशनी बिल्कुल सही मात्रा में बनेगी। ये इतने गुलाब जामुन के लिए ना तो कम पड़ेगी और ना ही बचेगी। इसे हम सरसों के तेल की कंसिस्टेंसी जैसी और शहद की तरह चिपचिपी होने तक पका लेंगे, फिर गैस को बंद कर देंगे। अब यहाँ थाली में हमारा गुलाब जामुन मिक्स हल्का ठंडा हो गया है, तो इसमें हम आधा छोटी चम्मच घी डालेंगे और इसे अच्छे से मसलेंगे। अच्छी तरह से मसल कर एक चिकना डो बनाकर तैयार करेंगे ताकि गुलाब जामुन हमारे बिना क्रैक्स के चिकने बने और तलने पर ये फटे ना। और यहाँ पर मैंने ले ली है कुछ Charoli, इन्हें हम गुलाब जामुन के अंदर स्टफ़ करेंगे। और डो को भी मैंने बहुत अच्छे से मसल लिया है, तो हथेलियों पर थोड़ा घी लगाएंगे और गुलाब जामुन बनाना शुरू करेंगे।
इसके लिए फ्रेंड्स डो का थोड़ा पोर्शन लेंगे और इसे हथेलियों के बीच घुमाते हुए गोल करेंगे, फिर हल्का सा दबाकर फ्लेट कर लेंगे और इसमें Charoli का एक दाना डालकर इसे अच्छे से सील कर लेंगे। देखिए इस तरह से। आप चाहे तो इसमें Charoli की जगह किशमिश या काजू का टुकड़ा भी स्टफ़ कर सकते हैं। ड्राई फ्रूट्स स्टफ़ कर देने से ये फ़ायदा होता है कि तलते वक्त गुलाब जामुन के बीच में गांठ नहीं बनती और ये अंदर से बिल्कुल भी कच्चे नहीं रहते, बहुत ही अच्छे से अंदर तक पक जाते हैं और खाने में तो ज़्यादा टेस्टी लगते ही हैं। आप इनकी साइज़ अपनी पसंद के हिसाब से छोटी या बड़ी रख सकते हैं और इसी तरह से सारे गुलाब जामुन बनाकर हम तैयार कर लेंगे। अब हम इन्हें फ्राई करेंगे। तो गुलाब जामुन फ्राई करने के लिए कढ़ाई में तेल को अच्छा गरम करेंगे और इसमें हमारे गुलाब जामुन डाल देंगे। अब गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम कर देंगे और चम्मच से हल्का हल्का हिलाते हुए इन्हें तलेंगे। इस तरह से घुमा घुमा कर तलने से गुलाब जामुन पूरी गोलाई से अच्छे से फ्राई होता है और इनका कलर एक जैसा आता है। आप इन्हें बहुत ज़्यादा लो या बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पर ना तलें, क्योंकि दोनों ही केस में ये ख़राब हो जाएंगे और बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगेंगे। सूजी को तलने में ज़्यादा टाइम लगता है और इनका कलर भी मावे के गुलाब जामुन जैसा डार्क भी नहीं होता है। ये अच्छे से तल गए हैं और साथ ही हमने इनमें बेकिंग सोडा भी नहीं डाला है, तो साइज़ में ये इससे ज़्यादा नहीं फूलेंगे। तो गैस को अब हम बंद कर देंगे और इन्हें एक स्ट्रेनर पर निकाल लेंगे। और इधर चाशनी भी अच्छे से तैयार हो गई है, बहुत ही बढ़िया केसरिया इसका कलर आया है। सारे गुलाब जामुन इसमें डाल देंगे और एक बार हिलाते हुए चाशनी में अच्छे से कोट कर लेंगे। और अब हम इन्हें ढककर कम से कम 15 मिनट तक या फिर जब तक कि गुलाब जामुन चाशनी को अंदर तक एब्जॉर्ब न कर ले, रेस्ट पर रख देंगे। घर में रखे सामान से और सस्ते में आप किसी फंक्शन या फेस्टिवल के लिए ढेर सारे गुलाब जामुन बनाकर तैयार कर सकते हैं। देखिए कितने सॉफ्ट और स्पॉन्जी गुलाब जामुन बने हैं, बिल्कुल मावे के जैसे। और Charoli डालने से इनमें कोई गांठ भी नहीं पड़ी है, अंदर तक चाशनी भी अच्छे से पहुंच गई है। और इन्हें सर्व करने के लिए कुछ गुलाब जामुन को हमने सर्विंग बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है और इन्हें पिस्ता से गार्निश कर लेंगे। छोटी साइज़ के गुलाब जामुन हमने बनाए हैं, तो आप इन्हें इस तरह से टूथपिक लगाकर भी सर्व कर सकते हैं। एक ही बाइट में बच्चे भी इन्हें आसानी से खा लेंगे। बहुत ही सॉफ्ट, जूसी और टेम्पटिंग गुलाब जामुन हमारे बने हैं। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। और फ्रेंड्स, रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। Thank you so much for watching this video.